हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे Quick Study channel पर, जिसमें हम आपके लिए लेकर के आए हैं Rajasthan Gk और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको topic wise top question series देखने को मिलेगी, जिससे आप अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर सकते हैं। हमारा जो Rajasthan Gk में पाठ चल रहा है वह है राजस्थान की कला संस्कृति। हम अभी राजस्थान की कला संस्कृति के टॉपिक को टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से कंप्लीट कर रहे हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो राजस्थान के प्रमुख लोक वाद्य यंत्र से है, जिसमें हम इस टॉपिक को कंप्लीट क्वेश्चंस के माध्यम से देखेंगे। और अगर आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हैं तो इससे आपके फ्रेंड्स को भी अपनी तैयारी करने में आसानी रहेगी, क्योंकि इस चैनल पर आपको बेस्ट टॉप क्वेश्चन सीरीज मिलने वाली है। तो स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है प्रमुख लोक वाद्य यंत्र से, तो चलते हैं स्टूडेंट आज के फर्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो देखते हैं कौन सा होने वाला है। आज का हमारा प्रमुख लोक वाद्य यंत्र से फर्स्ट क्वेश्चन है, जहूर खां मेवाती किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? हमसे ये पूछा गया है कि जो जहूर खां मेवाती हैं वह कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं। तो हमारे ऑप्शन है option A Bafang, option B नड़, ऑप्शन सी है अलगोजा, ऑप्शन डी है खड़ताल। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमारा सही आंसर होने वाला है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर है ऑप्शन ए बफंग। बफंग जो जहूर खां मेवाती द्वारा बजाया जाता था। स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं जो बफंग है वह एक प्रकार का तत्वाद्य यंत्र है। सीधा सा तत्वाद्य यंत्र का सीधा सा मतलब है यह तारों द्वारा बजाया जाता है। उसी के साथ साथ बफंग मेवात क्षेत्र में सर्वाधिक प्रचलित है। स्टूडेंट, अगर आपको नहीं पता है मेवात के अंदर कौन कौन से क्षेत्र आते हैं तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ। मेवात के अंदर अलवर और भरतपुर जिले आते हैं। स्टूडेंट, अलवर और भरतपुर जो ज़िले हैं वह दोनों ज़िले हरियाणा से सीमा बनाते हैं। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप भी कमेंट के माध्यम से उनका जवाब दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर 2, राजस्थान के उमर फारूक मेवाती का संबंध किस क्षेत्र से है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पर्यावरण, ऑप्शन बी खेल, ऑप्शन सी संगीत, ऑप्शन डी है चिकित्सा। क्वेश्चन नंबर 2 में सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी संगीत। संगीत से ऑप्शन सी संगीत। संगीत से उमर फारूकी मेवाती का संबंध है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 है, रमजोड़ किस प्रकार का लोक वाद्य यंत्र है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अवनद, ऑप्शन बी तत्, ऑप्शन सी सुशीर, ऑप्शन डी है घन। क्वेश्चन नंबर 3 में सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी घन। रमजोड़ एक प्रकार का घन वाद्य यंत्र है। मैं आपको बता दूं, घन वाद्य यंत्र वो होते हैं जो धातु से बने हुए होते हैं। साथ ही साथ सुशीर वाद्य यंत्र वो होते हैं जिन्हें फूंक मारने से बजते हैं, और तत्वाद्य यंत्र वो होते हैं जो तार से बने हुए होते हैं या जिनमें तार का उपयोग होता है। और साथ ही साथ जो अवनत वाद्य यंत्र हैं यह ढोल के समान बना हुआ होता है। स्टूडेंट रमजोड़ एक प्रकार का आभूषण भी होता है जो पैर के अंदर पहना जाता है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 है, नड़ वाद्य यंत्र राजस्थान के किस क्षेत्र में सर्वाधिक प्रचलित है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jaisalmer, option B Mewar, option C Bikaner, option D Barmer. Question number 4 में सही आंसर है ऑप्शन ए जैसलमेर। जैसलमेर के अंदर नड़ वाद्य यंत्र प्रचलित है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? जो सुमेलित नहीं है वो बताना है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बपंग तत्, ऑप्शन बी नड़ घन, ऑप्शन सी सिंगी सुशिर, ऑप्शन डी तासा अवनद। क्वेश्चन नंबर 5 में सही आंसर है ऑप्शन बी नड़। नड़ घन वाद्य यंत्र नहीं है, यह एक सुशिर वाद्य यंत्र होता है। स्टूडेंट इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं, जो नड़ वाद्य यंत्र बजाने वाले सर्वाधिक प्रसिद्ध कलाकार थे उनका नाम करना भील है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो एक तासा है वह भी चमड़े से बना हुआ होता है और जो चमड़े से बने हुए होते हैं वो अवनद वाद्य यंत्र के अंदर आते हैं। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, करना भील किस वाद्य यंत्र का प्रसिद्ध कलाकार था? अभी मैंने आपको बताया था। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए नड़, option B morchang, option C Satara, option D khartal. Question number 6 में सही आंसर है ऑप्शन ए नड़। करना भील जो कि नड़ वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध कलाकार थे। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
क्वेश्चन नंबर 7, राजस्थान के किस लोक वाद्य को जूझ होर्प भी कहा जाता है? तो ऐसा कौन सा वाद्य यंत्र है जिसे जूझ होप भी कहा जाता है? मैं आपको बता दूं ये जूझ होप है वह यूरोप का एक प्रकार का यंत्र है जिसे बजाया जाता है। तो हमारे ऑप्शन है option A khartal, option B morchang, option C Ravanhatha, option D Kamaicha. Question number 7 में सही आंसर है ऑप्शन बी मोरचंग। मोरचंग को राजस्थान का जूर्ज होप भी कहा जाता है। और मैं आपको बता दूं जो जूर्ज होप और मोरचंग है यह दोनों सुशिर वाद्य यंत्र हैं। सुशिर वाद्य यंत्र वो यंत्र होते हैं जिनमें हवा देने से उनमें से आवाज़ या ध्वनि निकलती है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, निम्न में से कौन सा लोक वाद्य तत्ववाद्य यंत्र नहीं है? ऐसा कौन सा वाद्य यंत्र है जो तारों से बना हुआ नहीं है या उनमें तारों का प्रयोग नहीं होता है? तो हमारे ऑप्शन है option A algoza, option B jantar, option C pungi, option D Bankiya. Question number 8 में सही आंसर है ऑप्शन बी जंतर। जंतर एक प्रकार का ऐसा वाद्य यंत्र है, जंतर एक प्रकार का तत्ववाद्य यंत्र है स्टूडेंट, इसमें तारों का प्रयोग होता है और हमसे क्वेश्चन में यही पूछा गया है। तो स्टूडेंट उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं जो जंतर वाद्य यंत्र है वह जब देवनारायण जी की फड़ बाँची जाती है तब गुर्जर जाति के भोपों के द्वारा जंतर वाद्य यंत्र को बजाया जाता है। और जो अलगोजा, पूंगी और बांकिया है यह तीनों सुशिर वाद्य यंत्र हैं। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, रामनाथ चौधरी का संबंध किस यंत्र से है? किस वाद्य यंत्र से रामनाथ चौधरी का संबंध है? तो हमारे ऑप्शन है option A algoza, option B pungi, option C dholak, option D है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 9 में सही आंसर है ऑप्शन ए रामनाथ चौधरी का संबंध अलगोजा से है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र बांसुरी की तरह होता है? ऐसा कौन सा वाद्य यंत्र है जो सुशिर होता है यानी कि हवा देने से बजता है और बांसुरी की तरह दिखता है? तो हमारे ऑप्शन है option A algoza, option B bhapang, option C Ravanhatha, option D tambura. Question number 10 में सही आंसर है ऑप्शन ए अलगोजा। अलगोजा एक प्रकार का ऐसा यंत्र है जो बांसुरी की तरह दिखता है और ये दोनों सुशिर वाद्य यंत्र की श्रेणी में आते हैं। इनका सुशिर वाद्य यंत्र का मतलब है कि जिनमें हवा देने से ध्वनि उत्पन्न होती है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, अलगोजा वाद्य यंत्र में कितने छिद्र होते हैं? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 4, ऑप्शन बी 5, option C 6, option D है 7। क्वेश्चन नंबर 11 में सही आंसर है ऑप्शन बी 5 छिद्र होते हैं। वैसे स्टूडेंट अलगोजा जो वाद्य यंत्र है उसमें 3 से लेकर के 5 छिद्र होते हैं। तो स्टूडेंट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, वाद्य यंत्र टामक राजस्थान के किस सांस्कृतिक क्षेत्र से संबंधित है? तो हमारे ऑप्शन है option A Mewat, option B Mewar, option C Marwar, option D Merwara. Question number 12 में सही आंसर है ऑप्शन ए मेवात क्षेत्र से टामक वाद्य यंत्र संबंधित है। और मैंने अभी आपको बताया था मेवात में कौन कौन से जिले आते हैं, अलवर और भरतपुर, और ये दोनों किससे सीमा बनाते हैं, हरियाणा से। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, निम्न में से कौन सा सुशिर वाद्य यंत्र नहीं है? कौन सा ऐसा यंत्र है नहीं है जिसे हवा से ध्वनि उत्पन्न नहीं होती है? तो हमारे ऑप्शन है option A surnai, option B Satara, option C नड़, option D Surmandal. Question number 13 में सही आंसर है ऑप्शन डी सुरमंडल। सुरमंडल ऐसा वाद्य यंत्र है जो सुशिर नहीं है। तो मैं आपको बता दूं जो सुरमंडल है वह एक प्रकार का तत्व वाद्य यंत्र है, इसमें तारों से ध्वनि उत्पन्न होती है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, निम्न में से कौन सा तत्व लोक वाद्य यंत्र नहीं है? तत्व हमसे ये पूछा गया कि ऐसा कौन सा वाद्य यंत्र इनमें नहीं है जिनमें तारों का प्रयोग नहीं हुआ है। तो हमारे ऑप्शन है option A Ravanhatha, option B Bhapang, option C Ravaj, student ये रबाज है, और ऑप्शन डी है मादल। क्वेश्चन नंबर 14 में सही आंसर है ऑप्शन डी मादल एक प्रकार का ऐसा वाद्य यंत्र है जिसमें तारों का प्रयोग नहीं होता है। और हमसे यही पूछा गया है कि कौन सा तत्व वाद्य यंत्र नहीं है। स्टूडेंट मैं आपको बता दूं जो मादल है वह अवनद वाद्य यंत्र है, यह चमड़े से बनाया जाता है। और जो मादल को बजाने वाले लोग नृत्य है वह गरासिया जाति द्वारा किया जाता है, गरासिया। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, राजस्थान में भोपों का मुख्य वाद्य यंत्र है। राजस्थान में जो भोपे हैं उनका मुख्य वाद्य यंत्र कौन सा है? तो हमारे ऑप्शन है option A Tandura, option B Algoja, option C Kamaicha, option D Ravanhatha. Question number 15 में सही आंसर है ऑप्शन डी रावणहत्था। रावणहत्था जो भोपों का मुख्य वाद्य यंत्र है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो रावणहत्था है वह एक प्रकार का तत्व वाद्य यंत्र है, इसमें तारों का प्रयोग होता है। उसके साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो रावणहत्था है वह एक प्राचीन वाद्य यंत्र है और साथ ही साथ इसमें 9 तार होते हैं। रावणहत्था के अंदर 9 तार होते हैं। साथ ही साथ ये भोपों का मुख्य वाद्य यंत्र है और ये पाबूजी और जो रामदेव जी के भोपों द्वारा बजाया जाता है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। स्टूडेंट अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको रोज जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी। ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई, साथ ही साथ इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो आप अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से Quick Study channel पर अपलोड की गई टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से कर सकते हैं। इसको आप अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके इन वीडियोज़ को अपने साथ साथ आप अपने फ्रेंड्स की तैयारी का आकलन भी काफ़ी शानदार तरीके से उन्हें करवा सकते हैं। तो स्टूडेंट हमारा अगला क्वेश्चन है 16, निम्न में से कौन सा तत्ववाद्य यंत्र है? ऐसा कौन सा वाद्य यंत्र है जिनसे तारों से ध्वनि उत्पन्न होती है या तारों का प्रयोग किया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Satara, option B morchang, option C रवाज, ऑप्शन डी बांकिया। क्वेश्चन नंबर 16 में सही आंसर है ऑप्शन सी रवाज। रवाज एक प्रकार का तत्ववाद्य यंत्र है। साथ ही साथ जो सतारा है वह एक प्रकार का सुशिर वाद्य यंत्र है और ये दोनों होठों के बीच में लेकर बजाया जाता है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, रावण हत्ता को निम्न में से किसे बनाया जाता है? जो रावण हत्ता है उसे बनाने में किसका इस्तेमाल किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए नारियल, ऑप्शन बी इस्पात कार्बन, ऑप्शन सी कांच का बर्तन, ऑप्शन डी नीम की लकड़ी। क्वेश्चन नंबर 17 में सही आंसर है ऑप्शन ए नारियल से रावण हत्ते का निर्माण किया जाता है। और मैं आपको बता दूं जो आधे कटे नारियल होते हैं उनसे इसको बनाया जाता है। आधे कटे नारियल से रावण हत्ता को बनाया जाता है। और मैंने आपको अभी बताया था जो रावण हत्ता के अंदर 9 तार होते हैं, तो सीधा सीधा अर्थ है यह एक प्रकार का तत्ववाद्य यंत्र है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, मांगणियारों द्वारा प्रयुक्त वाद्य यंत्र कौन सा है? जो मांगणियार प्रयुक्त करते हैं वह वाद्य यंत्र कौन सा है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jantar, option B Bhaphang, option C Rawaj, option D है कमायचा। क्वेश्चन नंबर 18 में सही आंसर है ऑप्शन डी कमायचा। कमायचा मांगणियारों द्वारा प्रयुक्त वाद्य यंत्र है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90, किस लोक वाद्य में प्रसिद्ध होने के कारण साकर खान को 2012 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? साकर खान, हमसे ये पूछा गया है कि साकर खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाने में प्रसिद्धि हासिल की थी? तो हमारे ऑप्शन है option A Kamaicha, option B sarangi, option C morsing, option D khartal. Question number 19 में सही आंसर है ऑप्शन ए कमायचा बजाने के कारण साकर खान को 2012 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, निम्न में से कौन सा सुशिर वाद्य यंत्र नहीं है? ऐसा कौन सा यंत्र है जो हवा फूंक मारने से नहीं बजता है? तो हमारे ऑप्शन है option A toto, option B Satara, option C Bankiya, option D Kamaicha. Question number 20 में सही आंसर है ऑप्शन डी कमायचा। कमायचा जो कि सुशिर वाद्य यंत्र नहीं है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, निम्न में से कौन सा मुंह द्वारा बजाया जाने वाला यंत्र नहीं है? इस क्वेश्चन में हमसे घुमाकर पूछा गया है कि मुंह द्वारा बजाए जाने वाला यंत्र नहीं है। सीधा सीधा पूछता तो यह होता है कि निम्न में से कौन सा सुशिर वाद्य यंत्र नहीं है। तो हमारे ऑप्शन है option A algoza, option B Satara, option C masang, option D Rawaj. Question number 21 में सही आंसर है ऑप्शन डी रवाज। रवाज एक सुशिर वाद्य यंत्र नहीं है, बाकी ये तीनों हैं वह सुशिर वाद्य यंत्र है, यानी कि मुंह द्वारा बजाए जाते हैं। तो स्टूडेंट जो रवाज है वह एक प्रकार का तत्वाद्य यंत्र है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, बांकिया, सिंगी, टोटो लोक वाद्य किस परंपरा से संबंध है? हमसे पूछा गया जो बांकिया है, सिंगी है, टोटो वे किस प्रकार के वाद्य यंत्र है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए तत्ववाद्य, ऑप्शन बी अवनत वाद्य, ऑप्शन सी सुशिर वाद्य, ऑप्शन डी घन वाद्य। क्वेश्चन नंबर 22 में सही आंसर है ऑप्शन सी सुशिर वाद्य यंत्र है। बांकिया, सिंगी, टोटो इनको मुंह से बजाया जाता है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, निम्न में से कौन सा यंत्र 13 ताली नृत्य में काम नहीं आता है? जब 13 ताली नृत्य किया जाता है तब कौन सा यंत्र नहीं बजाया जाता? तो हमारे ऑप्शन है option A manjira, option B tanpura, option C chautara, option D है डेरू। क्वेश्चन नंबर 23 में सही आंसर है ऑप्शन डी डेरू। डेरू 13 ताली नृत्य में काम नहीं आता है, बाकी मंजीरा, तानपुरा और चौतारा तीनों 13 ताली नृत्य में काम आते हैं। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, निम्न को सुमेलित कीजिए। सारंगी, बोपे, पुंगी, मांगणियार, कमायचा, लंका, रावणता, कालबेलिया। देखते हैं कौन से किसको सुमेलित करेंगे। तो हमारे ऑप्शंस हैं option A 1 2 3 4, option B 3 4 2 1, option C 4 2 1 3, option D है 4 3 2 1। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर है ऑप्शन बी 3 4 2 1। मैं आपको एक बार सभी को सुमेलित करके बता देता हूँ। जो सारंगी है वह एक प्रकार, जो सारंगी है वह लंका द्वारा बजाई जाती है, और जो पुंगी है वह कालबेलिया द्वारा बजाई जाती है, और जो कमायचा है वह मांगणियार द्वारा बजाया जाता है, और जो रावणता है वह बोफे द्वारा बजाया जाता है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से कौन सा तत्ववाद्य यंत्र नहीं है? ऐसा कौन सा वाद्य यंत्र है जिसमें तारों का प्रयोग नहीं हुआ है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jantar, option B Bhapang, option C दुकाका, option D Nagphani. Question number 25 में सही आंसर है ऑप्शन डी नागफनी। नागफनी तत्ववाद्य यंत्र नहीं है। मैं आपको बता देता हूँ, जो नागफनी है वह एक प्रकार का सुशिर वाद्य यंत्र है, ये मुंह द्वारा बजाया जाता है। स्टूडेंट ये थे आज के हमारे टॉपिक राजस्थान के प्रमुख लोक वाद्य यंत्र से टॉप 25 क्वेश्चंस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर रोज जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए ताकि वो भी अपनी तैयारी का आकलन कर पाए। Thank you very much student video देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए आप अपनी तैयारी करते रहिए और Quick Study पर अपलोड की गई टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से आप अपनी तैयारी का आकलन करते रहिए।